दोस्तों, स्वागत है आपका Samachar Darshan में। महिला से बेखौफ होकर पर्स लूटने वाले शामली के तीन बदमाश चढ़े पुलिस के हत्थे। ननौता पुलिस के साथ हुई थी मुठभेड़। पुलिस मुठभेड़ में तीन शातिर लुटेरे गिरफ्तार। पर्स व नकदी तीन तमंचे व कारतूस और लूट का सामान भी बरामद। संदिग्ध व्यक्तियों को पुलिस ने रोकने की कोशिश की तो पुलिस पर ही बेखौफ होकर कर दी फायरिंग। इस संबंध में पूरी जानकारी दे रहे हैं एसपी देहात सहारनपुर।
जी, अवगत कराना है कि 18 अगस्त को करीब शाम के समय तीन मोटरसाइकिल सवार व्यक्तियों ने एक महिला जो कि स्वयं मोटरसाइकिल से उसके हस्बैंड के साथ जा रही थी, उससे पर्स छीनने की वारदात की थी और वहां से फरार हो गए थे। इसी क्रम में तत्काल मुकदमा पंजीकृत कर अज्ञात अभियुक्तों की तलाश थाना ननौता की पुलिस द्वारा की जा रही थी। इसी क्रम में कल जब शाम में चेकिंग की जा रही थी मुखबिर की सूचना के आधार पर, तो सहारनपुर दिल्ली रोड पर एक बाइक पर तीन संदिग्ध व्यक्ति आते दिखे, जिनको चेकिंग के दौरान वहां उपस्थित पुलिस अधिकारियों ने रोकने का प्रयास किया। जिस वो रोकने के प्रयास के बाद उन्होंने पुलिस पार्टी पर फायर किया और उनको फिर घेराबंदी करके गिरफ्तार किया गया मौके से। उनके पास से तीन अवैध तमंचे 315 बोर, एक खोखा कारतूस और पांच जिंदा कारतूस 315 बोर के बरामद किए गए हैं। इसके साथ साथ जो 18 अगस्त को घटना हुई है, इसमें लूटा हुआ लेडीज पर्स इनकी निशानदेही से बरामद किया गया है और इन, जो पर्स में आधार कार्ड था, जो महिला का लूटा हुआ आधार कार्ड, तीन हजार रुपये भी बरामद किए गए हैं। साथ ही में लूट में प्रयुक्त मोटरसाइकिल काले रंग की स्प्लेंडर भी बरामद की है। आज इस घटना का भी मुकदमा तत्काल पंजीकृत किया गया 307 का पुलिस पार्टी पर फायरिंग करने का, और आज तीनों अभियुक्त को गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया जा रहा है। और ये जो तीनों अभियुक्त हैं ये शामली के रहने वाले हैं, थाना भवन एरिया के, और जिसमें से कि एक दो अभियुक्त के पूर्व में भी आपराधिक इतिहास है लूट के और चोरी के। तो आज इनको
सर दिल्ली से चोरी बताई जा रही है मोटरसाइकिल भी और क्या कुछ आपराधिक इतिहास है इनका, क्या कुछ लूटपाट पहले उन्होंने की है?
जी, एक अभियुक्त है जिसका नाम सागर है, उसने पूर्व में भी लूट की घटना की है, चोरी का सामान भी उससे बरामद किया गया है। और दूसरा अभियुक्त जो अजय है, उस पर भी पूर्व में अभियुक्त जो है आपराधिक इतिहास है। तो आज इनकी और भी आपराधिक इतिहास हम दूसरे जनपदों से भी निकाल रहे हैं। आज इनको गिरफ्तार कर माननीय न्यायालय के समक्ष पेश किया गया।